असलाम अलेकूम आज मैं बनाने जा रहे हूं चिकिन चिली हॉट डॉग उसके लिए मैंने यहां पर हॉट डॉग बंज लिया हुआ है यह आइसबर्ग है थोड़ी सी प्याज लिए जै से इस् स्केसट काट लिया है थोड़ा सा कैप्सिकम है इसे उसे ंजा मैं झूट कर लिया है तो आप वही नवक है तो आप लिया सकते हैं तीन हरी मेर्च है ट॥ी सिलीट कर लिया मेरे पास म्योनिस है, थोड़ा सा मस्टर्ड सॉस, सोया सॉस और ग्रीन चिली सॉस और थोड़ी चीज चाहिए, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बनाना चिकन में मैं हाफ स्पून सोया सॉस का डाल रही हूँ हाफ स्पून मैं ग्रीन चिली सॉस का डाल रही हूँ शेजवान सॉस, यह भी आदा चमच है, पैपर एंड सॉल्ट, और इसमें थोड़ा सा कॉन फ्लार, इन सारी चेज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लें, यह चिकन जो मैंने मैरीनिशन केया था, थोड़े साइल में डाल रहे हूं, थारे चिकन के टुकड़ों के टुकड़ो अच्छे से पकाना है, चिकन हो गया है यह अच्छे से प्राइग और मैं इसे निकाल रहे हूं एक प्लेट में, यह वही ओईल है, मैंने इसमें सारी ओईल निकाल दिया, सिर्फ हाफ स्पून रहने दिया है, अब इसमें जाएगा गारलिक, जो बारिक कटी हुई हमने बता आई थी आपको, हल्की सिस्की कलर चेंज हो जाए, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा हो जाए, इसमें दालेंगे यह ग्रीन चिली, स्लेट की हुई, प्याज कटी हुई, और कैपसिकुम, प्याज और कैपसिकुम को ज्यादा सॉप्ट नहीं करनी है, इसमें आदी चमच, मैंने सोय सॉस लिया और आदी चमच ग्रिंचिली सॉस लिया, इसमें डाल दूँगी, मैं मिक्स कर लोगी, इसमें जाएगा चिकेन, जो हमने फ्राइ किया हुआ था, थोड़ा सा नमक, नमक समाल के डाने, सोया सॉस में भी नमक होता है, थोड़ा सा पैपर पाउडर, और ये अजीनो मोटो थोड़ी सी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा पानी, बिल्कुल थोड़ा ज्या थोड़ा सा, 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 यह होट डॉब बैड है इसे हमें इस तरीके से कट कर लेना है आप उपर से भी स्लेट करके कर सकते हैं मगर इसी ब्रॉटनेस कम है इसलिए मैं अंदर से स्टफ कर रही हूँ मियोनिस और मस्टेट सॉस है यह इसे ऐसे लगा लेना है आइस पर इसमें मैंने जो ग्रीन चीले इस्तमाल की थी वो मैंने सारी निकाल लिये इसलिट की हुए स्टफिंग को इस तरीके से डाल लेना है इसमें थोड़ी सी चीज इसे हम सारे चिली रोल्स बना लेंगे होट डॉग के फिर मैं आपको दिखाती हूँ बना कर पूरे यह देखिया हमारा चिली चिकन होट डॉग रेड़ी है मैंने यहाँ पे इसे रख दिया अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो इसे अपने फ्रेंज में अपने फैमिली में शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे के मैं कोई भी वीडियो डालू तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए अल्ला हाफिज